एक जननी एक धरनी फिर विभाजन क्यों हुआ एक जननी एक धरनी फिर विभाजन क्यों हुआ एक कतनी एक करनी फिर विभाजन क्यों हुआ मन एक है मत एक है मत भेद कैसे हो गया भाईयों के प्रेम में विच्छेद कैसे हो गया भाईयों के प्रेम में विच्छेद कैसे हो गया एक के मन में कुटिलता एक के मन में सरलता एक के मन में कठिंता एक के मन में विरलता तो इस धरा पर अभी जो है बन रही वो रीत थी प्रताप में थी देश की शक्ति में सिंगासनों की प्रीत थी तो मेवार की धरती को छोड़ा मात के बंधन को तोड़ा वंच के दीपक ने जाकर वैरियों से हाथ जोड़ा तो प्रासाद में अवसाद का ये स्वर सुनाई दे रहा है कविता प्रारम आप लोग करें का नाम महराना प्रताप चोटे का नाम शक्ति सिंग है ये चार पंक्तिया मैं शद्धे पमार जी को सौपता हूं कि विश्व में प्रतिशोद करना थोड़ा सा भी पाप नहीं है विश्व में प्रतिशोद करना आगर आप तक कविता पहुंच जाए तो इस बार मुझे ऐसा रहा हो उम्र में, ये तनिक भी अभिशाप नहीं है, रास्ते में साथ छोड़े प्रेम का परिमाप नहीं है, प्रताप में शक्ती है, पर शक्ती में प्रताप नहीं है, प्रताप में शक्ती है, पर शक्ती में प्रताप नहीं है, सब वीर तब एक दूसरे के खुन के प्यासे बने, धनुष की हर डौर पर तीर भी मानो तने, इस वेग से शौनित बहा, प्रताप में शक्ती है, पर शक्ती में प्रताप नहीं है, मैं निवेदन कर रहा हूं कि अश अश्वपर आरूड राना शक्ति सिंग को सामने देखते हैं कि अश्वपर आरूड राना कर रहे है कल्पना युद्ध में भी जग रही है बंदुता की भावना जननी के दोचक्षूँओं में नीर भरने जा रहा हूं आज अपने भाई का ही खून करने जा रहा हूं आज अपने भाई का ही खून करने जा रहा हूं एक तरकपुर्ण आशावाज जगता है कि जब अर्जुन ने अपने भाईयों से युद्ध नहीं किया था तो कृष्ण को पूरी गीता सुनानी पड़ गई थी पंक्तियां देख लीजिएगा जरा कि अपने मन में जानता हूँ महाभारत सार को मैं निमंत्रन नहीं दूगा कृष्ण के अवतार को क्योंकि जानता हूँ अंत्तह निश्कर्स ये ही आएगा कायर कहेगा विश्व उसको जो युद्धना कर पाएगा कायर कहेगा विश्व उसको जो युद्धना कर पाएगा और राजस्थान की नारी का चित्रन कर दूँ तो बताएगा मा के बारे में सोसता है कि क्षत्राणी है वो राज की रणनीतियों को जानती है मात्रिभू के बेरियों को मा भी बेरी मानती है तो विजय श्री के बाद रण में शत्र के बजने न दूँगा अपनी मा के दूद को मैं कभी लजने न दूँगा तो कलपना से निकल राना देखते रणक्षित्र को फिर निहारा क्रोध से रक्तिम हुए हर नित्र को धरा के दुलार का उंगार मन में भर चुका था घाटियों में युद्ध की वो घोशना भी कर चुका था सब वीर तब एक दूसरे के खून के प्यासे बने धनुश की हर डूर पर तीर भी मानो तने इस वेग से शौनित बाहा की जो बहे मंदा की नी प्रतिपल वहां पर घट रही थी शत्रूओं की वाही नी पराक्रम से मुगल दल के राजस्थान का युद्ध अगर जीवन्त हो जाए तो दौनों हात उपर उठा कर तालियों की गढड़ा हट कीजीगा कि पराक्रम से मुगल दल के दात खटे पड़ रहे थे और बिनमुंड के भी ख्षत्रीय तलबार लेकर लड़ रहे थे तो दुरियोग से राणा का पराक्रम तब वहीं पर खो गया था दुरियोग से वो अश्व चेतक धराशाई हो गया था धराशाई देख उसको द्रगधारसी बहने लगी उस अनुज की भावना तब वहां क्या कहने लगी शक्ती ने देखा जबी प्रताप के संताप को नाप नाथा कठिन उसके सने है के परिमाप को शक्ती अश्व लेकर दूसरा वो जा रहा अश्व दूसरा दिया राना को अंतिम चार पंक्तियां सौप्राओं मुझे विदाई दे शक्ती ने अश्व दिया है और राना सोच रहे है के अश्व लेकर दूसरा वो जा रहा मैदान से अश्व लेकर दूसरा वो जा रहा मैदान से राना ने छोड़ी रन भूमी बड़े स्वाबी मान से इतिहास ने बोला कि राना हार कर ही जा रहा था मेरी कवता को आप लोग खत्म कीजिएगा अगर बात समझ में आ जाए भाईयों का प्रेम समझ में आ जाए तो पाकर विजयी होकर आ रहा था बहुत बहुत आप हार बहुत बहुत प्रणाम अजमें बहुत बहुत धने बार आपका